नमस्कार दोस्तों, आप सबको बहुत बहुत बधाई हो। केंद्रीय विद्यालय संगठन ने आखिरकार एक डिटेल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और उसमें सिलेबस और स्कीम भी आपको जारी कर दिया है। एक बहुत बड़ा बदलाव केंद्रीय विद्यालय संगठन ने टीजीटी के एग्ज़ाम पैटर्न में किया है। यहाँ आप देख सकते हैं, इन्होंने जो इस जो इस बार टीजीटी का एग्ज़ाम होगा वो किस प्रकार से होगा। इसमें ट्वेंटी मार्क्स का प्रोफिशिएंसी इन लैंग्वेजेस, यानी दस मार्क्स का आपको हिंदी मिलेगी और दस मार्क्स की आपको इंग्लिश मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं। दूसरा जो पार्ट है उसमें जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग और प्रोफिशिएंसी इन कंप्यूटर्स, ये ट्वेंटी मार्क्स का है, जिसमें कि जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स टेन मार्क्स का है और रीजनिंग एबिलिटी फाइव क्वेश्चन है, केवल पाँच मार्क्स, और कंप्यूटर लिटरेसी पाँच क्वेश्चन। तो इस इस बार रीजनिंग को कम कर दिया है और जनरल अवेयरनेस और current affairs ten ten question है, जो कि पहले अलग पैटर्न था, फोर्टी मार्क्स का आता था। अभी आप देख सकते हैं पार्ट थ्री, इसमें है पेडागॉजी जो कि फोर्टी मार्क्स के हैं, फोर्टी क्वेश्चन आएंगे। और अगला पार्ट फोर है जो कि सबसे बड़ा बदलाव इस बार किया गया है, वो ये है subject specific syllabus hundred marks. Trained graduate teacher का देखिए आप यहाँ देख रहे हैं, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स का पहले जो सिलेबस होता था या स्कीम होती थी उसमें सब्जेक्ट स्पेसिफिक नहीं आता था। इस बार बड़ा बदलाव केंद्रीय विद्यालय संगठन ने किया है जो कि सब्जेक्ट स्पेसिफिक सिलेबस इसमें ऐड किया है। तो आप सबको, आप सब जो भी अपने अपने सब्जेक्ट के माहिर हैं, अपने अपने सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं, उनके लिए खुशखबरी है, आप अपने सब्जेक्ट को और अच्छे से तैयार कर सकते हैं। इस बार ऐसा नहीं होगा। पहले क्या होता था कि जो भी किसी भी सब्जेक्ट के आप टीजीटी का पेपर देते थे सबका एक ही जैसा होता था, लेकिन अब पेपर सबका अलग-अलग होगा, सबके सब्जेक्ट के हिसाब से होगा। तो अब आपके सब्जेक्ट की वैल्यू बहुत बढ़ गई है, जो कि आपको इंटरव्यू में भी काम आना है। तो सब्जेक्ट आपको पढ़ना ही होता है और इसका फ़ायदा आपको इस परीक्षा में ज़रूर मिलेगा। तो एक बार बहुत सारी शुभकामनाएं, तैयारी में जुट जाइए और, और ये मौका है, अच्छा है। बहुत सारी इस बार वैकेंसी हैं, बहुत बहुत सालों बाद ये भर्ती आई है, तो इस बार ये मौका छोड़ना नहीं है, एक ही बार में सेलेक्ट होना है। बहुत बहुत शुभकामनाएं, धन्यवाद।